इन दिस वीडियो हम क्या करने जा रहे हैं, एक प्रोजेक्ट बना रहे हैं python में, एक mini PROJECT है ये, और हम इस पर क्या करेंगे, स्टूडेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम है इसका नाम। हम इस पर स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन को ऐड करेंगे, डिलीट करेंगे, मॉडिफाई करेंगे और उसको डिस्प्ले कराएंगे। हम इस पर क्या करेंगे, python के कोड के थ्रू हम डेटा इनपुट करवाएंगे और वो सारा इन्फॉर्मेशन जो होगी वो MySQL के अंदर आपकी जा कर के स्टोर होगी। जो हम वहाँ टेबल बनाएंगे, एक database बनाएंगे और वहाँ एक टेबल बनाएंगे जिसमें वहाँ जा कर के वो सारी चीज़ें स्टोर होंगी। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें देखो ये है database का नाम माई प्रोजेक्ट नाम से। हम इस प्रोजेक्ट को माई प्रोजेक्ट नाम के एक database नेम को हम पहले बनाएंगे। ये हम किसके अंदर बनाएंगे, xampp का हम डाउनलोड करेंगे और उसके अंदर जा कर के हम database क्रिएट करेंगे और उस database के अंदर हम एक टेबल बनाएंगे जिसका नाम स्टूडेंट होगा, जिसमें roll number, S name, D O B और सिटी उसके हमारे कॉलम्स हैं और उनके इंटीजर, वैरकैर, डेट और वैरकैर ये उसके डेटा टाइप्स है विथ साइज जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें xampp कहाँ मिलेगा और कैसे उसमें वर्क करेंगे। देखो ये साइट है Apache friends dot O R G, आप इसको ओपन करेंगे, वहाँ आपको xampp मिलेगा। इसको आपने क्या करना है, इसको आपने अपने हिसाब से, अपने सिस्टम के हिसाब से विंडोज़, लाइनक्स या ओएस जिसमें भी आप काम कर रहे हैं डाउनलोड करना है और इसको अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर लेना है। जब ये इंस्टॉल हो जाएगा तो ये इस तरह से देखो यहाँ पर ये xampp कंट्रोल पैनल करके ये आपको, आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अब हम क्या करेंगे, इसे हम ओपन करेंगे। ये देखो इसका अब ये कंट्रोल पैनल आ गया है xampp का। हमें इसमें पहले अपाचे और MySQL को स्टार्ट करना है। अब मैं क्या करूँगा, अपाचे को और MySQL दोनों को स्टार्ट कर दूंगा। देखो ये हमारा अपाचे कंट्रोल पैनल है, दोनों को स्टार्ट कर दिया। अब मैं MySQL को ओपन करूँगा, मैं एडमिन को क्लिक करूँगा। अब देखो ये हमारा phpmyadmin आपका ब्राउज़र में ओपन हो जाएगा। सब, सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें database बनाना है। तो database बनाने के लिए ऑप्शन है, देखो यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखोगे यहाँ पर न्यू लिखा हुआ है। आप इसी जैसे ही क्लिक करोगे ये आपसे database का नाम मांगेगा। ये देखो क्रिएट database, देखो मैंने यहाँ पर माई प्रोजेक्ट करके उसका नाम लिखा। अब मैं क्रिएट को क्लिक कर दिया। अब आपसे पूछेगा क्रिएट टेबल नेम, तो अब यहाँ पर टेबल का नेम दोगे आप। हमने टेबल का नाम स्टूडेंट दिया। आप कितने कॉलम बन रहे हैं, तो हमारे कॉलम क्या क्या है, roll number, S name, D O B, city. तो हमारे कितने कॉलम हो गए, फोर कॉलम हो गए। तो इसे क्रिएट को क्लिक कर दो। अब ये हमारे जो फोर बॉक्सेस हैं ये हमारे कॉलम के नेम है, तो यहाँ पर आप कॉलम का नाम लिख दो। पहला हमारा roll number, S name, D O B and city. कभी भी रोल नंबर इसमें कभी आप ऐसे करके गैप नहीं दोगे, कभी भी आप जो अंदर कॉलम बनाओगे उसमें एन ओ करके डॉट नहीं दोगे। सिंपल रोल नंबर लिखोगे या एस नेम, कोई गैप नहीं आएगा। आप यहाँ पर आप डेटा टाइप सेट करिए। रोल नंबर हमारा इंटीजर ही रहेगा, एस नेम हमारा वैरकैर है, डी ओ बी हमारी डेट हो गई और सिटी हमारा वैरकैर हो गया। अब इसमें साइज दे दो, मैंने यहाँ पर इलेवन कर दिया।
एस नेम में ट्वेंटी फाइव, डी ओ बी में कुछ नहीं करोगे, सिटी में ट्वेंटी फाइव। आपको अब इसमें आप क्या करना है, इसके बाद आपको अपने इसमें प्राइमरी की बनानी है। तो हम रोल नंबर को प्राइमरी की बनाएंगे। हमें राइट साइड को जाना है, यहाँ पर देखो नल इंडेक्स लिखा है, इसके यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करोगे, यहाँ पर ये प्राइमरी की का आ जाएगा ऑप्शन, आप इसे गो कर देना। अब आप नीचे को जाओ, इसके आपको यहाँ पर नीचे बटन मिलेगा सेव का, इसे क्लिक कर दो। ये आपकी एक टेबल बन के आ गई है, roll number, S name, D O B, city, और यहाँ पर देखो की बन के आएगी, इसका मतलब रोल नंबर आपका क्या बन गया, ये हमारी प्राइमरी की बन गया। अगर मैं sql में इसको ऐसे करके क्लिक करूँगा sql में, तो अभी हमारे को क्या दिखाएगा, ब्लैंक दिखाएगा। इसके अंदर अगर मैं इसको रन भी कराऊँ तो अगर आप इसको रन कराओगे तो इसके अंदर अभी मैं क्वेरी चलेगी, देखो roll number, S name, D O B, city columns आ गए, लेकिन कोई रिकॉर्ड नहीं है इसके अंदर। तो ये हमने क्या करा, हमने database क्रिएट करा xampp में, और हमने अब इसके अंदर टेबल भी क्रिएट कर दी है। ये तीन चीज़ें हमने इसमें कर ली। हमें हमें xampp इंस्टॉल करा, उसके अंदर हमने database बनाया और हमने टेबल क्रिएट कर ली है।